आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे टाइप्स ऑफ वेक्टर के बारे में। मतलब कि जैसे हम वेक्टर अलजेब्रा के बारे में स्टडी स्टार्ट करते हैं तो वेक्टर अलजेब्रा में हम जब वेक्टर के डेफिनेशन को देखते हैं और बाद में उस वेक्टर के रिप्रेजेंटेशन को हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के साथ साथ ग्राफ पेपर में रिप्लेस करते हैं तो उसके साथ साथ हमारे सामने कुछ अलग अलग टाइप्स के वेक्टर आते हैं। तो उन सभी Vectors को अच्छी तरह से क्लासीफाई करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे ही हम उसे क्लासीफाई कर देते हैं तो क्लासीफाई करने की वजह से हमें उसे समझना और उसे अच्छी तरह से स्पेसिफाई करना हमारे लिए क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। तो आज के लेक्चर में हम यही बात करेंगे कि अलग-अलग सभी Vectors कितने पार्ट्स में क्लासीफाई होते हैं या फिर उन सभी Vectors कितने अलग-अलग टाइप्स में डिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो हम उसके टाइप्स देखने वाले हैं या फिर हम यहाँ पे जो उसका क्लासिफिकेशन देखने वाले हैं, वो सभी क्लासिफिकेशन कौन से बेसिस के ऊपर होने वाला है, वो सभी क्लासिफिकेशन उनके डायमेंशनल बेसिस के ऊपर होने वाला है। मतलब कि वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल या फिर थ्री डायमेंशनल। हम कम से कम डायमेंशन में जब कोई भी कंसिडरेशन लेते हैं तो वो कंसिडरेशन कितने डायमेंशन का हो सकता है, वो कंसिडरेशन हो सकता है सिंगल डायमेंशन का। फिर अगर उसमें एक दूसरा डायमेंशन उस पहले डायमेंशन के साथ परपेंडिकुलर में अगर ऐड कर दिया जाए तो क्या बनता है, वो बनता है एक टू डायमेंशनल जियोमेट्री, जिसे हम बोलते हैं प्लेनर जियोमेट्री। और अगर उसी प्लेनर जियोमेट्री में हम अगर तीसरा डायमेंशन ऐड करते हैं जो कि उन दोनों आगे के डायमेंशंस को या फिर उन दोनों आगे की एक्सिस को म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे थ्री डायमेंशनल जियोमेट्री, जो कि हमारी ऑर्डिनरी लाइफ में मैक्सिमम एप्लीकेबल जियोमेट्री है, क्योंकि हम ऑर्डिनरी लाइफ में जो भी मैक्सिमम डायमेंशन यूज करते हैं वो मैक्सिमम डायमेंशन कितने होते हैं, वो होते हैं थ्री डायमेंशन। तो आज हम आज के लेक्चर में यहाँ पे यही देखेंगे कि टाइप्स ऑफ वेक्टर, मतलब कि Vectors को हम किस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं उसके अलग-अलग डायमेंशंस के बेसिस के ऊपर। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं वेक्टर की डेफिनेशन को रिकॉल करने के बाद। तो यहाँ पे हम वेक्टर की डेफिनेशन को फिर से रिकॉल करते हैं, जियोमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। तो यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हैं कि ये है वेक्टर की टेल, ये है वेक्टर का हेड और ये है वेक्टर की डायरेक्शन। और उसके साथ-साथ इस वेक्टर की पूरी की पूरी लेंथ को हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड।
तो यहाँ पे here note that, मतलब कि हमें जो यहाँ पे याद रखना है वो ये है कि starting point of the vector is always known as tail of vector and ending point of the vector is always known known as head of the vector. मतलब कि ये जो वेक्टर का स्टार्टिंग पॉइंट है जिसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं टेल बोलते हैं, और ये है वेक्टर का एंडिंग पॉइंट जिसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं वेक्टर का हेड। और बाद में हमने यहाँ पे ये लिख रखा है the pointed arrow of vector represents the direction. मतलब कि ये जो आपका वेक्टर का पॉइंटेड एरो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो उस वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। And the length of the vector is represented as magnitude. मतलब कि ये जो आपका एरो है जो कि इस डायरेक्शन में पॉइंट आउट होता है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये इस वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। और दूसरी बात कि इस वेक्टर का ये जो पूरा का पूरा लेंथ है, ये लेंथ क्या बताता है आपको, ये लेंथ आपको ये बताता है कि इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है। मतलब कि ये जो आपके वेक्टर की लेंथ है वो लेंथ उस वेक्टर के मैग्नीट्यूड से जानी जाती है। और दूसरी बात कि ये जो वेक्टर का हेड है, मतलब कि यहाँ पे क्या यूज होता है, यहाँ पे यूज होता है एक एरो। तो ये जो एरो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है वेक्टर की डायरेक्शन को। तो vector is made by connecting the starting and ending point directly. मतलब कि ये जो आपका वेक्टर है, ये वेक्टर डायरेक्टली कोई भी दो पॉइंट को डायरेक्टली कनेक्ट करने की वजह से क्या होता है, कंस्ट्रक्ट होता है। तो ये जो दो अलग-अलग पॉइंट है जिसे हम डायरेक्टली कनेक्ट करते हैं, वो दो अलग-अलग पॉइंट कौन से है, वो है स्टार्टिंग पॉइंट और दूसरा है उसका एंडिंग पॉइंट। तो ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसे हमने क्या बोला था, उसे हमने बोला था उसकी टेल। और ये जो उसका एंडिंग पॉइंट है, उस एंडिंग पॉइंट को हमने क्या बोला था, उसे हमने बोला था हेड ऑफ द वेक्टर। तो यहाँ पे हमने टेल, हेड, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन इन सभी टर्म्स के बारे में फिर से रिकॉल किया है। तो हमारा ये जो कंक्लूजन है वो कंक्लूजन क्या है, so that head and tail are the important term of any vector. मतलब कि किसी भी वेक्टर के लिए अगर कोई इंपॉर्टेंट टर्म है तो वो इंपॉर्टेंट टर्म है उसका हेड और उसकी टेल। क्योंकि जब आप किसी वेक्टर को ड्रॉ करना चाहते हैं तो भी आपको किसे मेंशन करना पड़ता है, तो भी आपको उसके एंडिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट को मेंशन करना पड़ता है। और ये जो उसके स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट है वो क्या है, वो उसकी हेड और टेल है।
दूसरी बात, जब आप किसी दो अलग-अलग वेक्टर का वेक्टर एडिशन लेते हैं तो वेक्टर एडिशन लेने के लिए भी आप क्या करते हैं, वहां पे भी आप उसका फेजर डायग्राम यूज करते हैं। तो ये जो फेजर डायग्राम है वो फेजर डायग्राम भी किस तरह से ड्रॉ किया जाता है, फेजर डायग्राम में भी आप एक वेक्टर का हेड और दूसरे वेक्टर की टेल को एक दूसरे के ऊपर क्या करते हैं, सुपर इम्पोज करते हैं। मतलब कि एडिशन ऑफ वेक्टर के कंसेप्ट में भी आपको हेड और टेल दोनों को अच्छी तरह से रियलाइज करके उसका यूज करना पड़ता है। तो ये जो सभी इंपॉर्टेंट टर्म्स है अबाउट वेक्टर, तो उन सभी टर्म में आपको अच्छी तरह से हेड और टेल इन दोनों टर्म्स को अच्छी तरह से मेंशन करके उसे अच्छी तरह से यूज करनी पड़ती है। इसलिए मैं बार-बार इन सभी टर्म्स को आपके सामने डेफिनेशन ऑफ वेक्टर में रिपीट करके आपको क्या करता हूँ, रिकॉल करवाता हूँ। अब हम स्पेशली बात करेंगे अलग-अलग वेक्टर्स के टाइप के बारे में। आपके सामने यहाँ पे टू डायमेंशनल जियोमेट्री है। तो इस टू डायमेंशनल जियोमेट्री में अगर हम कोई भी वेक्टर को ड्रॉ करते हैं तो उस वेक्टर का एक स्पेसिफिक इक्वेशन होता है। अगर वो वेक्टर नॉन है, नॉन से मेरा मतलब ये कि उसका एक्स एक्सिस का या फिर वाई एक्सिस का या फिर जेड एक्सिस का जो भी मैग्नीट्यूड का कंपोनेंट है, वो मैग्नीट्यूड का कंपोनेंट अगर नॉन होता है, मतलब कि उसकी वैल्यू अगर फिक्स होती है, तो उस वेक्टर को हम कोई भी सिचुएशन में कोई भी ग्राफ पेपर में ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन अगर उस वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है, मतलब कि एक्स एक्सिस का मैग्नीट्यूड, वाई एक्सिस का मैग्नीट्यूड, जेड एक्सिस का मैग्नीट्यूड, अगर ये सभी मैग्नीट्यूड अननोन है, मतलब कि वो वेक्टर सिर्फ और सिर्फ उस वेक्टर के जनरल फॉर्म में ही लिखा गया है, तो हम उसकी जियोमेट्री को ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास ये आइडिया होता ही नहीं है कि वो एक्स एक्सिस में कितना लॉन्ग है, वाई एक्सिस में कितना प्रोपेगेट किया हुआ है, या फिर जेड एक्सिस में उसके डायमेंशन कितने लॉन्ग है। तो हमारे पास पूरी इंफॉर्मेशन न होने के कारण हम उस वेक्टर को यहाँ पे ग्राफ पेपर में ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपको ये क्या बताना चाहता हूँ, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि अगर आपके सामने कोई वेक्टर v है, मतलब कि vector v is equals to three time i caret minus four time j caret, तो ये जो वेक्टर है इस वेक्टर को आप इसी ग्राफ पेपर में ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूं कि कोई एक वेक्टर है, इसे ले लीजिए, ये था v1 और ये कंसीडर कीजिए कि ये है v2, तो अगर ये वेक्टर v2 है, अगर इसमें मैं आपको ये बताता हूं कि a x i caret plus A Y J caret. तो आप यहाँ पे वेक्टर v1 को तो इस ग्राफ में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसे आप ड्रॉ भी कर सकते हैं, लेकिन वेक्टर v2 को आप इस ग्राफ पेपर में अभी ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको इस वेक्टर के मैग्नीट्यूड के बारे में अभी कुछ भी आइडिया नहीं है। मतलब कि ये जो आपका मैग्नीट्यूड ए एक्स है, ए वाई है, ये जो दोनों मैग्नीट्यूड है in accordance with X axis और in accordance with Y axis, इन दोनों के बारे में आपको प्रॉपर आइडिया ना होने की वजह से आप इसे ग्राफ पेपर में ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इस वेक्टर v1 के इस एक्स एक्सिस के कंपोनेंट को या फिर इस वाई एक्सिस के कंपोनेंट को आप अच्छी तरह से इसी ग्राफ पेपर में क्या कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। तो आपको ये मैं अच्छी तरह से समझाना चाहता हूँ कि अलग-अलग वेक्टर में जैसे ही नंबर ऑफ कंपोनेंट्स इंक्रीज होते हैं तो उस नंबर ऑफ कंपोनेंट के साथ-साथ हमारे सामने यहाँ पे अलग-अलग टाइप के Vectors उभर के आते हैं। अगर उस वेक्टर के पूरे इक्वेशन में सिर्फ और सिर्फ एक तरह का ही कंपोनेंट है, कंपोनेंट से मेरा मतलब ये है कि ये है उसका यूनिट वेक्टर, ये उस यूनिट वेक्टर का मल्टीप्लायर और उस यूनिट वेक्टर का ये जो डायरेक्शन है वो एक्स एक्सिस या फिर वाई एक्सिस या फिर जेड एक्सिस में प्लस है या फिर उन तीनों एक्सिस में रिस्पेक्टिवली माइनस है, ये किसकी यूज करके हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसे रिप्रेजेंट करने के लिए हम यूज करते हैं प्लस या फिर माइनस की साइन को। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बता के रखा है, ये जो आपका v2 vector है, इस v2 vector में ये जो आपका फर्स्ट कंपोनेंट है, ये फर्स्ट कंपोनेंट एक्स एक्सिस का कंपोनेंट है और ये एक्स एक्सिस में होगा पॉजिटिव डायरेक्शन में, क्योंकि यहाँ पे आगे क्या है, प्लस की साइन है। और यहाँ पे दूसरे कंपोनेंट में जो कि वाई एक्सिस का कंपोनेंट है, ये भी कौन सी डायरेक्शन में होगा, ये भी पॉजिटिव वाई में ही होगा, क्योंकि यहाँ पे भी इसका मल्टीप्लायर कैसा है, मल्टीप्लायर का ये जो आगे का साइन है वो साइन कैसा है, प्लस है। लेकिन वेक्टर v1 में ये जो आपका वाई एक्सिस का कंपोनेंट है उसका आगे का ये जो साइन है ये साइन है नेगेटिव, मतलब कि ये जो दूसरा कंपोनेंट है वेक्टर v1 का वो कंपोनेंट होगा नेगेटिव डायरेक्शन में। तो आपको बताना ये चाहता हूं मैं कि जिस तरह से हम अलग-अलग साइन के साथ-साथ उसकी डायरेक्शन को मेंशन करते हैं, आई, जे और के, इन तीनों कंपोनेंट्स को, मतलब कि इन तीनों यूनिट वेक्टर को देख के हम ये बता सकते हैं कि ये जो पूरा का पूरा मल्टीप्लाइंग कंपोनेंट है, मतलब कि उसकी पॉजिटिव और नेगेटिव साइन, उसका मल्टीप्लायर और उसका यूनिट वेक्टर, इन दोनों, इन तीनों को मर्ज करके जो भी बनता है उसे हम बोलेंगे कंपोनेंट। तो ये जो कंपोनेंट है वो कौन सी डायरेक्शन का है, वो किसका यूज करके हमें पता चल सकता है, वो हमें पता चल सकता है उसके यूनिट Vectors के साथ। और अगर ऐसे यूनिट वेक्टर अलग-अलग हो, मतलब कि एक इक्वेशन में आई कैरेट भी हो और जे कैरेट भी हो, तो उसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे एक्स एक्सिस भी प्रेजेंट है और क्या प्रेजेंट है, वाई एक्सिस भी प्रेजेंट है। तो इसकी वजह से ये ना ही सिर्फ एक्स एक्सिस के ऊपर आएगा और ना ही सिर्फ वाई एक्सिस के ऊपर आएगा। ये किसके ऊपर आएगा, ये दोनों एक्सिस के बीच के प्लेन में आएगा, जिसकी वजह से ये वेक्टर टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में रिप्रेजेंट होता है। इसे आप कोई एक सिंगल एक्सिस लेके उसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। तो कुछ इसी तरह से हम यहाँ पे क्लासिफिकेशन या फिर टाइप्स ऑफ वेक्टर को देखने वाले हैं। तो आगे हम टाइप्स ऑफ वेक्टर को डिटेल में एक-एक करके देखते हैं।